Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये आपको दिख रहा है इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे की इंडिया की शान, जान, बान और आन, वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट आप बोलिए तो सेक्टर है, क्योंकि इंडियन रेलवे से जुड़े हुए पांच या छह कंपनियां मार्केट में लिस्ट हो गई है, तो ये अपने आप को एक सेक्टर ही समझिए। इसकी एक कंपनी जो 2019 में आईपीओ के थ्रू लिस्ट हुई थी और लिस्ट पे ही 105% का इसने लिस्टिंग बेनिफिट दिया था, प्रीमियम पर लिस्ट हुआ था। उसी सेक्टर की एक कंपनी की बात कर रहा हूं मैं, जो टिकटिंग एंड कैटरिंग बिजनेस से जुड़ी हुई है दोस्तों। हाँ दोस्तों, आप सही समझे, मैं इंडियन रेलवे की बात कर रहा हूँ, इंडियन रेलवे की IRCTC कंपनी की बात कर रहा हूँ, जो बेहतरीन अपने प्रीमियम पर लिस्ट होने वाले के नाम से जानी जाती है और तब से बहुत बेहतरीन ही कंपनी का परफॉर्मेंस दी हुई है। मैं पहले उसको आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बार दिखा दूं ताकि आप एक सरप्राइज भी हो जाएंगे देख के। ये देखिए IRCTC की मैं लेके आया हूं शेयर होल्डिंग स्नैपशॉट जो है ये सितंबर 2022 का है, दिसंबर के रिजल्ट आने के बाद दिसंबर का अपडेट होगा। मेजोरिटी शेयर होल्डर जो है प्रमोटर है और कोई भी प्रमोटर का शेयर गिरवी नहीं है। इतनी छोटे दिन 2019 में सितंबर में हुआ था इसका लिस्टिंग के बावजूद भी ये देखिए 15 म्यूचुअल फंड की स्कीम ने माल उठा के रखा हुआ है और एफएफआई इसके अंदर आ चुके हैं 407 एफएफआई आ चुके हैं। अब देखिए सरप्राइजिंग की बारी, promoter with highest holding the president of India 67.4%। देख रहे भाई साहब, ये एक सरकारी यानी कि पीएसयू कंपनी बोल सकते हैं आप इसको, और पीयूसी कंपनियों में रेलवे सेक्टर में सबसे बेहतरीन कंपनी यही है। Highest public share holder life insurance corporation of India यानी कि एलआईसी, जो भी अपने आप में भी मार्केट में वो लिस्टेड है एलआईसी। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग जो है, यानी हम जैसे छोटे मोटे इन्वेस्टर लोग 19.86% का इसमें होल्डिंग रखते हैं, यानी किस तरह का इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट है दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको एक बार इसके रिटर्न के पोर्टफोलियो पे लेके चलता हूं। देखिए ये मैक्सिमम टाइम फ्रेम पर रिटर्न है 307.095% के। एट करंट जो मार्केट प्राइस है इस प्राइस से कैलकुलेट किया गया है लिस्टिंग वाले प्राइस के टाइम पर जब आया था ये। ये देखिए 18 अक्टूबर 2019 को 155.83 का प्राइस ऑफर प्राइस था और तब से देखिए क्या कॉन्स्टेंटली इसके अंदर रन हुआ है। एक टाइम पर ये का इसने हाई बनाया था और वहां से लेकर आया था। ठीक है दोस्तों, तो परफॉर्मेंस के भी देखेंगे तो कॉन्स्टेंटली इसके अंदर बड़ा ज़बरदस्त इसकी परफॉर्मेंस भी रही है। मैं थोड़ा सा इसके फंडामेंटल पर आपको दिखा दूं उसे चार्ट पर लेकर जाने से पहले दोस्तों, मार्केट कैपिटलाइज पचास हज़ार नौ सौ कोई करोड़ की कंपनी यानी कि मिड कैप कंपनी है। 52 वीक हाई लगाया था इस 919 का, 52 वीक लो लगाया था पाँच सौ सत्तावन का दोस्तों। डिविडेंड यील्ड भी 0.55 है। जितनी भी पीएसयू कंपनी, सरकारी कंपनी में सबसे ज़्यादा कम डिविडेंड देने वाली यही कंपनी है दोस्तों। फेस वैल्यू दो की है क्योंकि बीच में इन्होंने बोनस दे, इन्होंने फेस स्टॉक स्प्लिट किया था। इंडस्ट्री का पीई जो है 56.8 है दोस्तों और स्टॉक का पीई भी 56.8 है। दो बेहतरीन पैरामीटर स्टॉक सिलेक्शन का, आर ओ सी ई जो है 51.3% है टॉप क्लास का, और आर ओ ई जो है 39.9% है, ये भी टॉप क्लास का है। डेप्ट कर्जे की कोई बात ही नहीं compare to market capitalisation. Earning per share जो ग्यारह रुपये दो पैसा का है। फाइव इयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ 23.8 से है और सेल्स ग्रोथ 4.33% है। प्रमोटर होल्डिंग 67.4 है जो कि गवर्नमेंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है दोस्तों। अब मैं इसके चार्ट पर लेके आया हूं दोस्तों। आप ये देखिए, मैं डे फ्रेम का चार्ट लगा के रखा हूं, ठीक है। आप देखेंगे कि इसने अभी हाल फिलहाल में जो अपना हाई लगाया था, ये 620 का हाई लगाया था आज से 10 दिन पहले की प्राइस का, जब आरएसआई 20 से भी नीचे जा गया था। ये आरएसआई के देखिए, इस प्राइस को, मूवमेंट को हम लोग समझने के लिए कुछ इंडिकेटर यूज कर रहे हैं, जिसमें ये ईएमए मूविंग एवरेज लगा के रखा हुआ मैंने। ये रेड वाला जो है दोस्तों, ये 100 डेज का है, जो ग्रीन वाला ये 200 डेज का है दोस्तों, और जो येलो वाला है ये 150 डेज का है। ये तीनों के तीनों लंबी दूरी के मूविंग एवरेजेस मानी जाती है और स्टॉक सिलेक्शन और इन्वेस्टिंग में इसका सहारा लिया जाता है दोस्तों। एट प्रेजेंट जो सीन है आप देखेंगे यहाँ पर, मैं थोड़ा सा इनलार्ज करके आपको दिखाना चाहूँगा ताकि आपको क्लियर व्यू नजर आए। प्राइस जो है एट प्रेजेंट तीनों लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस से डाउन है, लेकिन आप देखेंगे कि प्राइस जो है ये तीनों जो मूविंग एवरेजेस एक पॉइंट के पास आकर अपने आप पर मर्ज हो रहा है दोस्तों। और रिसेंट लो लगाने के बाद, यानी कि 620 के रिसेंट लो लगाने के बाद एक बुलिश हरामी कैंडल बना था और उसके बाद से कोई भी कैंडल इस कैंडल के नीचे क्लोज नहीं हुआ है। ये हेवी एक्यूमुलेशन दिखा रहा है। एक दिन, दो दिन, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये नौ दिन से प्राइस इसी रेंज में एक्यूमुलेट कर रहा है और आरएसआई भी ओवरसोल्ड के आसपास में ही है। इससे ये प्रतीत होता है कि आने वाले वक्त में इसके अंदर रिवर्सल आना लाजिम है दोस्तों। कोई भी स्टॉक हमेशा ओवरसोल्ड नहीं रह सकता है और कोई भी स्टॉक जो हमेशा चल जाए वो हमेशा ओवरबॉट भी नहीं रह सकता है, ठीक है। ये ऐसे ही चलते रहता है। जो ओवरबॉट हो गया है, यानी कि जो यहाँ पर आ गया है वो यहाँ पर आना ही है उसको, और जो यहाँ पर आ गया है उसको थोड़े दिन के बाद फिर वापस यहाँ पर जाना है। ये शेयर मार्केट का ये नेचर है। तो लॉन्ग टर्म के लिए one of the best stock है रेलवे सेक्टर का, पीएसयू सेक्टर का, और शॉर्ट टर्म के लिए भी आप इसमें नज़र बना सकते के रख सकते हैं। जो दोस्त प्ले करना चाहते हैं इसी का लो का 680 का नीचे का लो का एसएल लगा के इसको प्ले कर सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए one of the best stock selection मैं इसको मानता हूं। रेलवे सेक्टर का, गवर्नमेंट सेक्टर का, रेलवे का बिजनेस कभी भी कम नहीं होने वाला है। बिजनेस में इन्वेस्ट कीजिए दोस्तों आप लोग, बिजनेस में चाहे कितनी भी इंडिया डेवलप हो जाए, दुनिया डेवलप हो जाए, रेलवे उतना ही डेवलप होगा।
ठीक है, रेलवे में हमेशा भीड़ लगी रहेगी, उसका बिजनेस डाउन नहीं होने वाला है। तो रेलवे में इन्वेस्ट कीजिए आप लोग, बिजनेस में इन्वेस्ट कीजिए, मैं यही सजेस्ट करूंगा आप लोगों को। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए, ये एनालिसिस पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन।